जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आज के वीडियो में हम एक नई भर्ती के बारे में हम चर्चा करने वाले हैं। ये VACANCY SHASHTRA_SEEMA_BAL SSB में निकल कर आ रही है। CANSTABLE GD जनरल ड्यूटी के पदों पर ये VACANCY निकल के आई है। इसमें कुल पदों की संख्या अच्छी खासी है, 399 टोटल पद है। इसकी तरफ SSB की तरफ से यहाँ पर शॉर्ट नोटिस DAVP जारी कर दिया गया है। ओके फ्रेंड्स, योग्यता की बात करें तो इसमें टेंथ पास मांगा गया है और साथ ही साथ आपकी जानकारी के लिए बता देता हूँ फ्रेंड्स, ये VACANCY SPORTS QUOTA BASE होने वाली है। जिसके पास भी खेल सर्टिफिकेट है वो इस भर्ती में अप्लाई कर सकता है। ओके, तो ये सुनहरा अवसर होने वाला है उन स्टूडेंट के लिए जो स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट रखते हैं। ओके, तो बात करते हैं ये फॉर्म ऑफलाइन है या ऑनलाइन। तो ये फॉर्म जो है आपको ऑफलाइन अप्लाई करना है। 30 दिन की डेट है इनकी, जब से इसकी DAVP रोजगार समाचार पत्रिका में जारी हो जाती है तब से 30 दिन होंगे। ओके, तो यहाँ पर चर्चा कर लेते हैं इसके शॉर्ट नोटिस की। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, यहाँ पर बात कर लेते हैं मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स। तो ऑफलाइन एप्लीकेशंस, आपको एप्लीकेशन फॉर्म जो है ऑफलाइन अप्लाई करना है। Are invited from eligible candidates for filling up 399 vacancy. यहाँ पर कुल पदों की संख्या 399 है, जो कि अच्छी खासी वैकेंसीज है। ओके, तो various events on the post of CANSTABLE GD, CANSTABLE GD के पदों पर ये VACANCY है अंडर SPORTS QUOTA, यानी कि इसके अंदर आपको खेल सर्टिफिकेट का होना ज़रूरी है। ओके, तो ये VACANCY घट बढ़ सकती है। ओके, तो ये इनके शर्तों के अनुसार VACANCY SHASHTRA_SEEMA_BAL में SSB में निकल के आई है। इसका पे लेवल बात कर लेते हैं। बेसिक पे जो है इसका 21,700 है और लेवल थर्ड की थर्ड पे होने वाला है इसके अंदर। अब बात कर लेते हैं एलिजिबिलिटी, कौन कौन अप्लाई करें। CANSTABLE GD under SPORTS QUOTA के लिए VACANCY है। एज की बात करें तो एज 18 से 23 है और छूट भी दी गई यहाँ पर S C, S T, O B C, E W S को। ओके, अब बात कर लेते हैं यहाँ पर एजु-, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की। तो इसमें मैट्रिकुलेशन मांगी गई है, टेंथ पास अप्लाई कर सकता है और साथ ही साथ इसमें स्पोर्ट्स क्वालिफिकेशन भी मांगी गई है। खेल का खेल सर्टिफिकेट भी होना आपके पास अनिवार्य है।
Last date for the receive of application, तो ये मैंने पहले बता दिया आपको, तीस दिन होने वाले हैं। जिस दिन से रोजगार समाचार पत्रिका में इसकी विज्ञप्ति जारी होती है उस दिन से तीस दिन तक इसके ऑफलाइन फॉर्म भरे जाएंगे और आपको फ़ीस भी पे करनी है। यहाँ पर सौ रुपये फ़ीस है उन कैंडिडेट के लिए जो you R O B C से बिलोंग करते हैं, ई डब्ल्यू एस से, जबकि एस सी एस टी और फीमेल कैंडिडेट को एग्जेम्प्टेड छूट दी गई है फीस में। ओके, अब आपको फ़ीस कैसे पे करनी है? फ़ीस आपको I P O Indian postal order से पे करनी है या फिर डिमांड ड्राफ्ट से आपको पे करनी है फ़ीस। आपके फॉर्म के साथ आपको I P O Indian postal order सौ रुपये का ज़रूर लगाना है। ओके, तो ये बात होगी यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ीस की। तो इसकी पूरी विज्ञप्ति जल्द ही जारी हो जाएगी साइट पर S S B recruitment dot G O V dot in पर। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर आपके लायक वैकेंसी है तो आपको ज़रूर अप्लाई करना चाहिए फॉर्म। अगर अभी आपकी कोई क्वेरीज है, कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे होम स्टे सेफ। जय हिंद।